गुड इवनिंग फ्रेंड्स, एक नई वीडियो के साथ आपका दोस्त फिर से हाजिर है। इस वीडियो में आपके सभी डाउट्स को क्लियर करने वाला हूँ, क्योंकि जो भी ग्रीन कार्ड होल्डर हैं उनके मन में एक दुविधा जगी हुई है कि किस रैंक तक के स्टूडेंट्स जो हैं वो इनरोलमेंट लिस्ट में आने के लिए सेफ हैं, वैकेंसीज कितनी हैं और 26 जुलाई को जो इनरोलमेंट आने वाली है उसमें कितने स्टूडेंट्स का नाम होगा, वैकेंसीज कितनी होंगी और यहाँ पर ज्वाइनिंग की डेट्स क्या होंगी, डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्या होंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो भी स्टूडेंट्स नए हैं चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि लाइव आने में थोड़े से बहुत ही कम सब्सक्राइबर बाकी हैं। तो सभी फ्रेंड्स मेरे भाई वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि लाइव आके आपके सभी डाउट मैं क्लियर कर सकूं। तो चलिए सबसे पहले आपका फर्स्ट डाउट यहाँ पर देखते हैं कि जिन भी ग्रीन कार्ड होल्डर्स हैं जिन्होंने मेहनत की है, रियल में वो इस जॉब के काबिल हैं, उनके लिए मैं बताना चाहूँगा कि नंबर ऑफ़ वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं। सबसे पहले टू पॉइंट आपके क्लियर कर देना चाहूँगा कि जो बेलगावी है वहाँ पर वैकेंसीज इंक्रीज हुई हैं, नंबर ऑफ़ सीट्स इंक्रीज हुई हैं, क्योंकि वहाँ पर बेड्स की कैपेसिटी इंक्रीज कर दी गई है। सभी के मन में डाउट था कि वो कौन से इंटैक के लिए है, तो वो आपको क्लियर कर देना चाहूँगा, वो टू ऑफ 2021 के लिए, इसी इंटैक के लिए यहाँ पर जो है वैकेंसीज इंक्रीज हुई हैं बेलगावी में। जो बैच जाएगा अगस्त में उसी के लिए यहाँ पर इंक्रीजमेंट ऑफ वैकेंसीज हुआ है। तो आई थिंक ये डाउट क्लियर हो गया होगा। और अप्रोक्स 4900 के अप्रोक्स यहाँ पर वैकेंसीज इंक्रीज हुई हैं। टोटल सीट्स इंक्रीज नहीं हुई हैं, टोटल सीट्स 4900 के समथिंग बेलगांव में हैं, जहाँ पर ट्रेनिंग बिल्कुल वो स्टूडेंट्स की करवाएंगे। और उसके बाद जो आपके ज्वाइनिंग लेटर्स हैं वो आपके 22 तारीख से आपकी ईमेल आईडी पर भेजने स्टार्ट कर दिए जाएंगे। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई से आपके जो ज्वाइनिंग लेटर्स हैं वो आपको अपनी ईमेल पर देखने को मिल जाएंगे। चलिए अपन अब डिस्कशन करते हैं कि वैकेंसीज यहाँ पर कितनी है। तो सबसे पहले आप सभी को पता होगा कि बेलगांव में नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पर इंक्रीज हुई हैं, कैपेसिटी यहाँ पर टोटल जो वहाँ की है वो 4900 के समथिंग है। और एक्स ग्रुप में आप सभी को पता होगा कि टोटल जो जिनको ग्रीन कार्ड मिल चुका है पीएसएल में वो अपनी जगह बना चुके हैं, वो 4015 के समथिंग स्टूडेंट्स है अप्रोक्स में। 100 या 150 के अप्रोक्स यहाँ पर जिनका रीमेडिकल है या जिनकी पीएसएल में नाम नहीं है, मेडिकल हो चुका है, उनके नंबर हैं। तो उनको आप नेगलेक्ट करके चलिए, क्योंकि उनके लिए एडिशनल लिस्ट ही आएगी। क्योंकि उसका रीज़न यही है कि दिल्ली दिल्ली बेस में अभी भी रीमेडिकल चल रहे हैं और 23 के और 24 के समथिंग भी डेट्स दी गई हैं। तो इसका सीधा सा यही मतलब निकलता है कि इस पीएसएल लिस्ट में उनका जो है, सॉरी, इनरोलमेंट लिस्ट में उनका नाम नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर इतनी जल्दी डाटा जो है वो रिन्यू नहीं होता है। तो यहाँ पर अपन के पास एक्स ग्रुप में पीएसएल में जिनका नाम है वो 415 के अप्रोक्स स्टूडेंट्स हैं। और यहाँ पर मैं आपको सेफ रैंक बताना चाहूँगा। वैकेंसीज यहाँ पर 3500 प्लस हैं एक्स में, प्लस बोल रहा हूँ 3500 तो हैं ही हैं, इससे प्लस हैं 3600, 3700 या 3800, इसके अप्रोक्स तक वैकेंसीज हो सकती हैं। लेकिन अपन 3500 ही लेके चलेंगे। प्लस यहाँ पर 150 यहाँ पर बिल्कुल अपन मान के चलेंगे कि जो आपकी स्टैंड बाय आएगी वो क्लियर होगी और hundred and one percent clear होगी, क्योंकि कोस्ट गार्ड वगैरह में, नेवी वगैरह में, रैलीज में या जिन स्टूडेंट्स को ज्वाइन नहीं करना है वो स्टूडेंट्स यहाँ पर अब्सेंटीज होंगे, तो स्टैंड बाय क्लियर होगी। लास्ट ईयर लास्ट इंटेक में आपने देखा था रैली वाले में कि यहाँ पर सबसे पहले जो लिस्ट आई थी, इनरोलमेंट आई थी, उसमें 2600 स्टूडेंट्स के अप्रोक्स नाम थे। उसके बाद स्टैंड बाय भी क्लियर हुई, उसके साथ साथ 150 स्टैंड बाय और उसके साथ साथ एडिशनल, एडिशनल लिस्ट में 400 स्टूडेंट्स का नाम था। इसका मतलब यही है कि अब्सेंटीज इतने ज़्यादा थे कि स्टैंड बाय क्लियर होने के बावजूद भी 400 स्टूडेंट्स और वहाँ पर उनको चाहिए थे। 400 स्टूडेंट्स लेने के बाद भी और स्टूडेंट्स नहीं बचे थे और वैकेंसी जो है फुली फिलअप नहीं हो पाई थी रैली वाले इंटेक में। तो आप समझ सकते हैं 3000 के समथिंग एक्स ग्रुप में स्टूडेंट्स ले लिए थे उन्होंने, लेकिन फिर भी लास्ट में यही निकल के आया था कि वैकेंसीज अभी भी फिलअप नहीं हुई हैं, अभी भी number of vacancies fill up नहीं है, सीट्स वहाँ पर अभी भी खाली बची हुई हैं। तो अब की बार मैं बताना चाहूँगा 3500 वैकेंसीज इनरोलमेंट लिस्ट में नाम आएगा, प्लस 150 स्टैंड बाई और उसके साथ साथ 300 आप मान के चल सकते हैं कि एडिशनल लिस्ट भी आएगी, क्योंकि अब्सेंटीज अब की बार भी ज़्यादा होंगे, कोरोना का टाइम है, उसके साथ साथ ज्वाइन कर चुके हैं, रैलीज में भी स्टूडेंट्स जा चुके हैं, कोस्ट गार्ड में भी जा चुके हैं, नेवी में भी जा चुके हैं। तो इसका यही मतलब निकल कर आता है कि जिन भी स्टूडेंट्स की एक्स ग्रुप में अनफिट वगैरह को हटा करके 3900 या 3950 की अंडर रैंक आ रही है, इतनी रैंक उनकी आ रही है, वो बिल्कुल सेफ जोन में है। इनरोलमेंट होगा and hundred and one percent होगा। बिल्कुल वैकेंसीज आपकी थर्टी फाइव हंड्रेड प्लस हैं, ये बिल्कुल श्योरिटी के साथ बोल रहा हूँ, थर्टी सेवन हंड्रेड तक जा सकती हैं ये, इससे भी ज़्यादा जा सकती हैं क्योंकि बेलगांव में सीट्स इंक्रीज हैं। लेकिन सीट इंक्रीज है उनकी कोई भी अभी ये पता नहीं चला है कि वैकेंसीज कितनी है, लेकिन थर्टी फाइव से थर्टी सेवन हंड्रेड के बीच में वैकेंसीज बिल्कुल हैं, इससे भी ज़्यादा हो सकती हैं। तो ग्रीन कार्ड वाले तैयार रहिएगा, 99% चांसेस हैं कि सभी का इनरोलमेंट होगा ग्रीन कार्ड वालों का। और वाई ग्रुप की बात करना चाहूँगा, वाई ग्रुप में जो यहाँ पर फिट कैंडिडेट थे वो लगभग 3500 के अप्रोक्स थे, जिसमें वाई ग्रुप की वैकेंसीज जो हैं वो 2300 प्लस यहाँ पर हैं। 2300 प्लस इसलिए हैं क्योंकि यहाँ पर अब की बार कोई भी वाई ग्रुप में रैलीज वगैरह नहीं हुई हैं, जिसके कारण कि आपकी जो है वैकेंसीज इसी पीएसएल लिस्ट से फिलअप की जाएंगी। और उसके लिए जो सेफ रैंक मैं बताना चाहूँगा वाई ग्रुप के लिए, 2300 वैकेंसीज अपन मान के चल सकते हैं, 150 यहाँ पर स्टैंड बाई, और उसके साथ साथ 100 से 200 यहाँ पर अपन मान के चल सकते हैं जो जिनका ज्वाइन नहीं करेंगे। और उसके अलावा बोथ का जो यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिलेगा, बोथ ग्रुप जिनका क्वालिफाई है वो वाई ग्रुप वालों को देखना मिलेगा, क्योंकि एक्स ग्रुप में ज़्यादा यहाँ पर बच्चे सेलेक्ट होते हैं बोथ के। 400 स्टूडेंट्स यहाँ पर मिनिमम मान सकते हैं अपन। तो यहाँ पर रैंक जो निकल के जाती है वो 2300 इनरोलमेंट फर्स्ट में होगा, 150 यहाँ पर स्टैंड बाई होगा, और उसके साथ साथ 400 बोथ वाले यहाँ पर मैटर करेंगे, और 100 स्टूडेंट्स यहाँ पर जो अब्सेंट वगैरह होंगे। तो इनको, और अभी तो हमने वाई ग्रुप के लिए ओनली स्टैंड बाई बोथ वाले और यहाँ पर अब्सेंटीज़ की ही बात की है, यहाँ पर अपन ने एडिशनल लिस्ट की बात नहीं की है। इसके अलावा अपन यहाँ पर भी सेफ रैंक देखने को मिलेगी अपन को, वो इनको अपन ऐड करेंगे तो 2950, इसको अपन यहाँ पर 3000 लेके चलेंगे। वाई ग्रुप में जिन भी स्टूडेंट्स की 3000 के अंडर रैंक है, ग्रीन कार्ड होल्डर्स हैं, अपने बैग जो है वो पैक रखिए, ज्वाइनिंग के डॉक्यूमेंट्स तैयार रखिए, इनरोलमेंट लिस्ट में आपको नाम देखने को मिलेगा। इनरोलमेंट में ना भी आए तो एडिशनल लिस्ट में जो आपको देखने को मिलेगा वो आपका नाम होगा 300 के अंडर जिनकी रैंक है। फिर बोलना चाहूँगा, एक्स ग्रुप में 3900 के अंडर जिनकी रैंक है और वाई ग्रुप में थ्री हंड्रेड के अंडर जिनकी रैंक है, हंड्रेड परसेंट उनका selection है। और ये नहीं कह रहा कि मैं किसी का नहीं होगा, जो जिनकी रैंक अबव आ रही है इनके बिल्कुल चांसेस हैं उनके भी। इंक्रीजमेंट ऑफ वैकेंसीज पर ये डिपेंड करता है कितनी वैकेंसीज इंक्रीज हुई है, और वैकेंसी तो इंक्रीज हुई है तो श्योरिटी है, क्योंकि यहाँ पर अभी बहुत ही बंदे ज़्यादा रिटायर्ड हुए हैं बेलगांव में, इसीलिए यहाँ पर सीट्स की इंक्रीज़ की गई है, बेड डबल किए गए हैं। तो green card vaalo का बिल्कुल जिनकी thirty nine hundred X group में जिनकी अबाउ रैंक है और वाई ग्रुप में थ्री हंड्रेड थ्री थाउजेंड के अबाउ रैंक है, वो भी बिल्कुल मैं यहाँ पर नाइन्टी नाइन परसेंट से चांस उनके लेके चल रहा हूँ कि उनका भी इनरोलमेंट पक्का होगा। तो अपना होप रखिए छब्बीस तारीख कर आपके जो है ज्वाइनिंग लेटर्स यहाँ पर जल्दी आ जाएंगे इनरोलमेंट लिस्ट से पहले। और वीडियो को शेयर करिएगा और जो भी आपको डाउट होगा वो डाउट पूछिएगा। और यार सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि लाइव आने में बहुत ही कम सब्सक्राइबर्स यहाँ पर बाकी हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।